एक महान दार्शनिक ने कहा था कि जब दोस्त ही शामिल हो दुश्मनों की चाल में, तब शेर भी फंस जाता है मकड़ी के जाल में। ऐसा ही कुछ हुआ देवा गुर्जर उर्फ देवा डॉन के साथ। 4 अप्रैल 2022 को शाम 5 बजे देवा गुर्जर के एक दोस्त ने बड़ी बेरहमी के साथ देवा की हत्या कर दी, जिसके कारण लोगों में आक्रोश इतना बढ़ गया कि पुलिस को कर्फ्यू लगाना पड़ा। एक हिस्ट्री शीटर लोगों के दिलों में इतना बस चुका था कि उसकी मौत पर पूरा rajasthan हिल गया। पर अब यह हत्याकांड एक सियासी रूप ले चुका है, जिसमें कांग्रेस के विधायक भी शक के घेरे में आ चुके हैं। पर आखिर कौन था इस हत्या का मेन मास्टरमाइंड, बताएंगे आपको इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले हम आपको बता दें एक गुड न्यूज। जी हां, अगर आप क्रिकेट का शौक रखते हैं तो आप इस शौक से अब पैसे भी कमा सकते हैं। डायमंड एक्सचेंज इंडिया आपको दे रहा है अपने शौक से इनकम कमाने का मौका। ज्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में जाएं और दिए हुए लिंक को फॉलो करें। चलिए अब बात कर लेते हैं देवा गुर्जर की। 15 जून 1987 को जन्मे देवा गुर्जर ने 12वीं कक्षा के बाद से ही अवैध वसूली, प्रॉपर्टी विवाद को निपटाने जैसे कामों को शुरू कर दिया था। आपको बता दें कि देवा गुर्जर उर्फ देवा डॉन कोटा के आरकेपुरम थाने का हिस्ट्री शीटर था। वहां उस पर 15 से ज्यादा मामले दर्ज हैं। पर देवा गुर्जर को एक और शौक भी था और वो था इंस्टाग्राम रील्स बनाने का। आपको बता दें कि देवा डॉन के सोशल मीडिया पर 2 लाख से भी ज्यादा फॉलोअर्स हैं। वो जो भी पैसा कमाता था उसका कुछ हिस्सा लोगों और समाज पर खर्च कर देता था, जिससे लोगों में उसकी एक अलग ही छवि बनी हुई थी और इसी कारण देवा गुर्जर लोगों में बहुत लोकप्रिय था। इसी कारण देवा की हत्या के बाद लोगों का आक्रोश इतना बढ़ गया कि पुलिस को कर्फ्यू लगाने की नौबत आ गई। पर देवा की हत्या की किसने और क्यों? देवा सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहता था। वो रोजाना अपने कई वीडियोस अपलोड किया करता था। इसी कारण साल 2021 के अक्टूबर को एक दिन देवा अपने कैमरामैन के साथ रील्स बनाने गया था। वहां उसकी मुलाकात होती है बाबू गुर्जर से। लोगों की माने तो बाबू गुर्जर देवा के पास काम मांगने आया था, पर देवा ने बाबू को एक प्लाट खाली कराने का काम भी दे दिया और इसके बाद से ही बाबू देवा के और करीब आता गया। दोनों में काफी घनिष्ठ याराना भी हो चुका था और यही घनिष्ठता इतनी बढ़ गई कि दोनों साथ में ही खाते पीते और घूमा करते थे और सोशल मीडिया इंस्टाग्राम रील्स भी साथ ही बनाने लग गए थे।
पर बाबू की नजर देवा के पैसों पर थी और इन्हीं पैसों को हड़पने के लिए 23 मार्च को बाबू गुर्जर ने देवा को फोन किया और 5 लाख की फिरौती की मांग की और पैसा नहीं देने पर जान से मारने की धमकी दे डाली। और इस बात को लेकर हत्या के 8 दिन पहले देवा गुर्जर ने पुलिस को एक चिट्ठी भी लिखी थी। इसी चिट्ठी में देवा ने अपनी हत्या की संभावित वजह का भी जिक्र किया। देवा की पुलिस को लिखी इस चिट्ठी में 6 लोगों के नाम भी दिए गए थे। साथ ही देवा ने यह भी साफ तौर पर कहा था कि इन 6 लोगों के खिलाफ उसके पास सबूत भी हैं। ये सबूत उसके यानी देवा गुर्जर के मोबाइल में रिकॉर्ड हैं। देवा द्वारा पुलिस को चिट्ठी लिखने से बाबू गुर्जर नाराज हो गया और फिर उसने देवा को मारने का प्लान बनाया। 4 अप्रैल सोमवार के दिन देवा अपनी गाड़ी ठीक कराने रावत भाटा गया हुआ था। देवा ने गाड़ी को एक मिस्त्री के पास छोड़ा और बाल कटाने के लिए एक नाई की दुकान में चला गया। पर देवा के इस मोमेंट की जानकारी बाबू को पता चल चुकी थी। देवा की दुकान में घुसने के कुछ देर बाद ही जब दुकान में देवा अकेला था तो करीब 10 से 12 लोग सरिये और डंडों के साथ घुसे और देवा पर ताबड़तोड़ वार शुरू कर दिए। इस हत्या के बाद हत्यारे फरार हो गए थे। सोशल मीडिया पर एक वीडियो भी वायरल हो रहा है जिसमें देवा को मारकर भागते हुए कुछ लोग दिखाई दे रहे हैं। इस हत्या के बाद देवा के भाई अमरलाल के बयान के अनुसार 5 लाख रुपए की फिरौती मांगने वाले बदमाश बाबू गुर्जर ने देवा की हत्या की है और इस हत्या में बाबू के साथ परसराम, शिवपाल, शिवपाल के भाई बाबूलाल, भैरू गुर्जर, बंशी बंजारा, बबलू जाट, कालू चैन सुखराम और गोपाल भी शामिल थे। इस हत्याकांड के बाद पुलिस ने दबिश देकर हत्यारों को पकड़ना शुरू किया और मुख्य आरोपी बाबू गुर्जर को भी पकड़ लिया। पुलिस ने जिन आरोपियों को गिरफ्तार किया उसमें एक था बबलू उर्फ बलराम जाट। आखिर कौन है ये बलराम जाट? लोगों की माने तो बलराम जाट बेंगू विधायक राजेंद्र बिधूड़ी का करीबी है। हत्या के एक दिन पहले बलराम जाट को कांग्रेस के डिजिटल सदस्यता अभियान में रावत भाटा ब्लॉक में प्रभारी की जिम्मेदारी दी गई थी। इस सनसनीखेज खुलासे के बाद पुलिस ने बलराम जाट के संपर्कों की कुंडली को खंगाला तो पता चला कि बलराम का ब्लॉक प्रभारी के पद पर मनोनयन चित्तौड़गढ़ के बेंगू से कांग्रेस विधायक राजेंद्र सिंह बिधूड़ी की सहमति से हुआ था। ये वही राजेंद्र सिंह बिधूड़ी हैं जिनका कुछ दिन पहले एक ऑडियो वायरल हुआ था जिसमें विधायक राजेंद्र सिंह बिधूड़ी भैंसरोगढ़ थाना अधिकारी संजय गुर्जर जमकर गाली गलौज कर रहे थे और गलत धाराओं में किसी निर्दोष को फंसाने के लिए दबाव बना रहे थे। पर जब एसएचओ ने उनकी मर्जी की धारा जोड़ने से मना किया तो विधायक राजेंद्र सिंह बिधूड़ी ने उसे 15 दिन में बर्खास्त करने की धमकी दी। पर जैसे ही मामला सुलट पाता उससे पहले एक और वीडियो वायरल हो गया और ये वीडियो था लाला गुर्जर का।
लाला गुर्जर ने अपने वीडियो में आरोप लगाया कि देवा गुर्जर की मौत के पीछे एक नाम और है और ये नाम है राजेंद्र सिंह बिधूड़ी का, जो कि कांग्रेस विधायक है। इसमें वो ये भी कह रहे हैं कि सत्ता में होने के कारण राजेंद्र सिंह बिधूड़ी के ऊपर कोई कार्यवाही नहीं होगी, पर समाज उसे बहिष्कार कर दे। पर क्या सचमुच राजेंद्र सिंह बिधूड़ी ही मेन मास्टरमाइंड है? पुलिस इस बात की तहकीकात में जुटी हुई है। फिरौती की रकम से शुरू हुआ ये सिलसिला अभी तक नहीं थमा है। अब ना जाने और कितने नाम सामने आने बाकी हैं, पर अभी भी कुछ सवाल हैं जिनके जवाब मिलना बाकी है। जैसे कि बाबू गुर्जर, जो कि एक छोटा मोटा बदमाश था, उसने किसके कहने पर देवा डॉन की हत्या को अंजाम दिया? आखिर क्यों सियासत इस मामले को सीबीआई के हवाले नहीं करना चाहती? इतना ही आज के वीडियो में। इसी के साथ अब मैं इजाजत चाहूंगी। आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप अपने क्रिकेट इंटरेस्ट से पैसे कमाना चाहते हैं तो आपके लिए एक बहुत जबरदस्त खबर है। Officially licensed cricket betting sites पर बैठ करके आप अच्छा पैसा बना सकते हैं, वो भी आसान पेमेंट प्रोसेस के साथ, जो आपको देगा 24/7 सर्विस सारे 365 दिन। तो बेस्ट बैटिंग साइट्स जैसे कि Diamond Exchange India, Diamond Exchange, Q Exchange और वर्ल्ड ट्रिपल सेवन के जरिए कीजिए क्रिकेट बैटिंग। और मार्केट में कॉपी करने वाले फ्रॉड्स पर कतई विश्वास ना करें। डिस्क्रिप्शन में दी गई इंफॉर्मेशन को फॉलो करें और पाएं ट्रस्टेड वेबसाइट से बैटिंग करके आसान पेमेंट प्रोसेस से ढेर सारा पैसा। तो देर मत कीजिए और डिस्क्रिप्शन को तुरंत चेक कीजिए।